कि नमस्कार दोस्तों कॉइन स्टार्स चैनल में आपका स्वागत है आज बुद्ध पुर्निमा है आज हम बात करेंगे बगवान बुद्ध की और आज से करीबन 2000 साल पहले बनाये गए एक ऐसे सोने के सिक्के की जिसमें बगवान बुद्ध का प्राचीन्तम अंकन मिलता है आज से 2500 साल पहले बगवान बुद्ध का जन्म लुम्मिनी नाम के एक बागीचे में हुआ था यह लुम्मिनी आजकल नेपाल में है बगवान बुद्ध बारप के शाक्य जन्मपत के राजकुमार थे उनका नाम था सिद्दार्ध गौतम शाक्य जन्मपत उत्तर प्रदेश के गोरकपुर जिले में है 29 साल की युवा आयू में जीवन का रहस्य और दुख का अंत खोजने के प्रयास में उन्होंने अपना राज़री जीवन और संसार छोड़ दिया 6 साल की कटोर तपस्या के बाद पीपल वुक्ष की छाओं में उन्हें बुद्धत पर प्राप्त हुआ तपसे वह बुद्ध के नाम से प्रख्यात हुए बुद्ध का अर्थ होता है ज्यान संपन ग्रक्ति जिसने जीवन का अंतिन सत्य प्राप्त कर लिया है यह बोधी ज्यान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने उस ज्यान को लोगों में बाटा और उन्हें जीवन प्रबुद्ध करने का मार्ग बताया यही ज्यान आगे चल कर बहुत धर्व बना और सारे विश्व में फैला भगवान बुद्ध ने उपदेश दिया कि जीवन में दुख है किन्तु उसका निवारण भी है उन्होंने अस्टांग मार्ग बताया जिसे हम बोट धर्म से जानते हैं भगवान बुद्ध का जन्म जिस दिन हुआ था और जिस दिन उन्हें बुद्धत्प प्राप्त हुआ वह दोनों एक ही दिन थे वह दिन था वैशाक माह की पुर्णिमा इस दिन को बुद्ध पुर्णिमा के नाम से जाना जाता है आज बुद्ध पुर्णिमा है आईए तो अब देखते हैं उस सोने के सिक्के को जिस पर भगवान बुद्ध का प्राचिन्तम अंकर मिलता है सोने का या सिक्का कुशानवन्स के महा प्रतापी राजा कनिश्क प्रथम ने ईसा 127 से 152 के वर्ष दर्व्यान बनाया था सोने का या सिक्का कुशान सामराज्य के महान राजा कनिश्क प्रथम का है इस सिक्के का वजन करीबन आठ गराम है और इसे दिनार कहते थे इस सिक्के पर राजा कनिश्क को अबनी कुंड में हवन करता हुआ दिखाया गया है उनके चारों ओर ग्रीक में लिखा है शाओ नौन शाओ कनिश्की कुशानों इसका अर्थ होता है राजाओं के राजा कनिश्क कुशान इस सिक्के की दूसरी तरफ बीच में बगवान बुद्ध खड़े हैं उन्होंने संगती नाम का एक वस्तर पहना है और बाएं हाथ से उसका एक छोर पकड़ा है उनका दाया हाथ अवय मुत्रा में हैं उनकी आखें बड़ी और खुली हुई हैं बड़ी मूचे हैं सर के ऊपर कुशनिश्दारण किया है और कपाल में उर्ण है उनकी बाएं और कुशानवन्स का एक चिन्न है और दाएं और ग्रीक में लिका है बोड़ो इतिहास कारों के लिए राजा कनिश्क एक महा प्रताविक कुशान राजा था जिसका सामराज्य दक्षिन उजवेकिस्तान से लेकर ताजकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत पे कश्मीर से लेकर सांची और पटना तक फैला हुआ था किन्तु बाउद धर्म के लिए राजा कनिश्क एक महान बाउद धर्मी था जिसने बुद्ध धर्म की महासबा आयोजित करके बुद्ध भगवान की उपदेशों को तांबे के पन्नों पर क्रंथस किया था इस महासबा का पुर्ण अमर्णन चीन के यात्री व्युवेंसंग ने किया है इसी राजा कनिश्क की कारण बुद्ध धर्म में एक नया पंत शुरू हुआ जिसी महायान बुद्ध कहते हैं महायान का अर्थ होता है एक विशाल वाहन जिसमें अधिक्तम लोग यात्रा करके निर्वान पा सकते हैं सोने का यह सिक्का इसी महासभा के आयोजन के वक्त बनाया गया था दूसरी और सबसे बड़ी बात यह है कि बुद्ध के निर्वान के बाद करीबन 400 सालों तक वगवान बुद्ध का अंकन उनके मानविय स्वरूप में ना होकर सांकेतिक स्वरूप में होता था यह सांकेतिक स्वरूप थे ब्रुक्ष, हिरण, स्टूप और हाती राजा कनिश्क ग्रीक देश की मूर्तिकला से परिचित था इसी वज़े से जब महायान धर्म की स्थापना की गई तब से बगवान बुद्ध को उनके मानविय स्वरूप में भी पूजा जाने लगा इसी वज़े से इस सिख्के पर बगवान बुद्ध का जो अंकन है उसमें बारतिया और ग्रीक मूर्तिकला का सुन्नर मिश्रण दिखता है सोने का या सिख्का बहुती रेर होता है अब तक ऐसे सिर्ख 6 ही सिख्के मिल पाए है इस कारण से इन सिख्कों की कीमत 2 करोण रुपेओं तक मानी जाती है आज हमने जाना आज से करीबन 2000 साल पहले कुशानवन्स के राजा कनिश्क ने सोने के सिख्के बनाये थे जिन पर बगवान बुद्ध का मानविय स्वरूप दिखाया गया है बगवान बुद्ध का यह प्राचिंटम अंकन है यह सिख्के बारतिय और घ्रीक कला के सईयोजन के उत्तम नमुने है अगले एपिसोड में फिर ऐसे ही किसी मज़िदार सिख्के की कहानी लेका फिर प्रस्तुत होंगे जण्यवाद अगर आपको यह एपिसोड अच्छा लगा हो तो इसे लाइट और शेर जुरूर करें कॉइन स्टार्स चनल को सब्सक्राइब करने से हमारे आने वाले एपिसोड की चांदकारी आपको लगातार मिलती रहेगी धन्यवाद